साधानतंत्र दिमसे पाड़ानों करीबा सारा देश अबंग एथी पाइं दिली राजपात प्रास्तु ते बंग एथी साधानतंत्र दिमसे पाइं मुख्या ओती थिवाबे एजिप्ट रास्ट्र पती अब्देल फटेह एल्सिसी पहुंच सारी छोट दिलीरे अपण सिधा अ.. thank You ministers we next have the memorandum on cooperation in youth matters from the Egyptian side Mr. Sami Hassan Shokri minister of foreign affairs and from the Indian side Shrianurat Singh Tak лег measuring औिस्ट से फिस्ट साध्टी हम औरी औरियाद, क्योथ में भूजादा प्रॉपटरों और मॉजय। । नेक्टाम्स अभूणी अधरेश भूडूटी सानी नथ लौटिट्टी, और नशनल-म्या अधर्ती इजिप्त, from the Egyptian side Mr. Sameh Hassan Shokri Minister of Foreign Affairs and from the Indian side Shri Anurad Singh Thakur Minister of Information and Broadcasting Youth Affairs and Sports will do the exchange please thank you ministers ladies and gentlemen this concludes the exchange ceremony I now request the spokesperson of the Ministry of External Affairs to conduct the rest of the proceedings good afternoon your Excellency his ex is Abdulavata LCC president of the Arab Republic of Egypt Honorable Prime Minister Shinarendra Modi ji Honorable ministers members of both delegations distinguished guests friends from the media we will now have the press statements may I now request Honorable Prime Minister Shinarendra Modi to miss his remarks to the media sir the floor is yours Your Excellency राश्पति सीसी दोनों देशों के मंत्रीगां इवं डेलिगेट्स मीडिया के सास्थियों सबसे पहले तो मैं राश्पति सीसी और उनके डेलिगेशन का भारत मैं हार्दिक स्वागत करना चाहाँ गया राश्पति सीसी कल हमारे गनत्र दिवस हमारों में मुख्य अतेजी की रूप में शामिल हो रहे हैं यह पूरे भारत के लिए सम्मान और हर्ष का विशा है मुझे इस बाग के भी खुशी है कि इजीप्ती एक सैन्य टुकडी भी हमारे गनत्र दिवस में भाग कर भाग लेकर के परेड की शुभा बढ़ा रही है फ्रेंट्स भारत और मिस्र विश्वकी सबसे पुरानी सभ्यताओं में से हैं हमारे बीच कई हजारों वर्स का अनवरत नाता रहा है चार हजार वर्सों से भी पहले गुजरात के लोथल पोर्ट के माद्यम से मिस्र के साथ व्यापार होता था और बिश्व में विबिन परिवरतनों के बावजुद हमारे समंदों में एक स्थीरता रही है और हमारा सैयोग निरंतर सुद्रड रहा है पिछले कुछ वर्षों में हमारी आपसी सैयोग में और गहराय आई है और मैं इसका बहुत बड़ा स्रेक मेरे मित्र राजपती सीसी के कुशन नेतरुतों को देना चाहूंगा इस वर्ष भारत ने अपनी जीट्वेंटी अध्रिक्ता के दोरा इजिप्त को अतिती देश के रुप में आमंतिर किया है जो हमारी विशेश मित्रता को दर्साता है फ्रेंट्स अरब सागर के एक छोड़ पर भारत है तो दूसरी और इजिप्त है दोनों देशों के बीच सामरिक समन्वे पूरे एक शेत्र में शांती और समुर्द्र के लिए मददगार होगा इसलिए आज की बैठक में राजपती सीसी और मैंने हमारी द्विपक्षिय भागेदारी को स्ट्रेजिक पार्टरिशिप के स्तर पर ले जाने का निर्णे लिया है हमने ताय किया है कि भारत इजिप्त स्ट्रेजिक पार्टरिशिप पे पहत हम राजनितिक, सुरक्षा, आर्थिक, एवं वैज्यानिक शेत्रों में और अधिक व्यापक सहयोग का लौंग तम डाचा विक्सित करेंगे भारत और इजिप्त दुनिया भर में हो रहे हैं आतंगवाद के पतार से चिंतित है हम एकमत है कि आतंगवाद मानवता के लिए सबसे गंबीर सुरक्षा खत्रा है दोनों देश इस बात पर भी सहमत है कि क्रॉस बॉर्डर टर्रिजम को समाप्त करने के लिए ठोश कारेवाई आवश्यक है और इसके लिए हम साथ मिलकर अंतराश्य समुदाय को सचेज करने का प्रहत्त करते रहेंगे हमारे बीच सुरक्षा एवं रक्षा सहयोग बढ़ाने की भी अपार संभावनाए है पिछले कुछ वरसों में हमारी सेनाओं के बीच जॉइंट एक्सरसाइज ट्रेनिंग एवं केपिसिटी बिलिनिंग के कारियों में उलेखनी बढ़ोती हुई है हमने आज की बैटक में अपने रक्षा उद्योगों के बीच सहयोग को और मिद्बूत करने और काउंटर टर्रिजम संबंदी सुचना एवं मिंटलिजन्स का आदान प्रदान बढ़ाने का भी दिनने लिया है एक्स्रिमिस्ट विचारधारा हुँ तता रिडिकलाजेशन को फैलाने के लिए साइबर स्पेस का दूर्प्योग एक बढ़ता हुआ संकट है इसके खिलाब भी हम सहयोग बढ़ाएंगे फ्रेंट्स कोबीड महमारी के दोरां हमने हेल्ज कैर इंफ्रसेक्टर तता ग्लोबल सप्लाई चेंज पर जो दुष्प्रभाव पड़े उसको करीब से देखा है राजप्रति सीसी और मैं इस चनौति पूर्ण काल में निटकर संग्पर्क में रहे और देनों देशों के अवशक्ता के समाएं एक दुसरे को तत्काल सहायता बेची आज हमने कोवीड और उसके बाद यूक्रेन संगर्ज के कारण प्रभावित हुए फूड और फार्मा सप्लाई चेंज को उस पर भी मजबूत करने के दिशा में प्यापक चर्चा की है हम इन शेत्रों में आपसी निवेश और व्यापार बढ़ाने की अवशक्ता पर भी सहमत हुए हैं हमने मिलकर यह ताय किया कि अगले पांच वर्षों में हम अपने दिपक्षिय व्यापार को बारा बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे कोग 27 को सफलता पुरूब को होश करने और क्राइमेट के शेत्र में विकासिल देशों के हीतों को सुनिशित करने के प्रयासों के लिए हम इजिप्त की सरहना करते हैं सहिंतराष्ट तथा अन्य आंतराष्ट्य फोरम में भारत और इजिप्त का लंबा और बहतरीन से योग रहा है हम दोनों ही अंतराष्ट्य विवादों के समाधान के लिए डिप्लोमसी और डायलोग की आवश्यक्ता पर भी सहमत है मैं एक बार फिर आपका और आपके डेलिगेशन का भारत में रदय पुरवग स्वागत करता हूँ मैं आपको और इजिप्त के लोगों को नए शाल के सुबकामनाई भी देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बिल्ली राजपथ प्रस्तुत होई सारीची येथर सधान तंत्र दिवस पाई मुख्या अति थी भापे इजिप्त राष्टपती अब्देल फटाह एलससी दिल्ली रासी पहंच सारीछांती दिल्ली पहंची बापरे अब्देल फटेहंकु स्वागत करीछांती राष्टपती द्रोपदी मुर्मु एमों प्रधान मंतरी नरेद्र बोदी कोवेड परे एथरा बन्नाडी हट हंगरे देशा पालीप साधान तंत्र दिवस असे परी प्रथम तर पाई पतका उत्तोलोन करीबे राष्टपती द्रोपदी मुर्मु त्राको पतका उत्तोलोन मेले सहजो करीबे फ्लाइट लेपनांड कोमल रानी साधान तंत्र दिवसर अब्वेबहित पूर्बोरू आजी संध्या साततारे देशा उद्धेश्यर अभिभाष्ण देवे राष्टपती हैलेसे कोण अभिभाष्ण रखीवे सेने उतकंठा बढ़ीच्छी साधान तंत्र दिवसर जेपरी कोणोसी अघटण न अघटे सेती पाइन दिली पोलीस सजाग अची दिली पोलीस तरफ्रू विभिन्न स्थानारे बैरिकेड करा जै गाडी गुडिकु जांच करा जाईची एथी साँ छोटो बड़ा होटेली रहुतिवा ब्यक्तिंक परिचिय पत्र जांच होँछी कोणोसी प्रकार संदे होजनक स्थिती किमबा ब्यक्ति नजरको आसीले तुरंत खबर देबाको होटेल कर्म चरिंकु दिली पोलीस पक्खेरू कहा जाईची पोलीस तरप्रू पैट्रोलिंक को अधिक कडा कडी करा जाईची बजार भीडो स्थाना बंग अन्यों गुरुत्त पुर्ण स्थाना दे दिली पोलीस रो डग स्क्वाड बोम्मा निसक्रियो कारी दड़मध्यों जांच करू छंती